बढ़ने से नहीं जड़ते ये वीर स्यानिक सेना में सबसे जावाज माने जाते हैं ये वीर हर हालात में लड़ने को तैयार रहते हैं ये इनकी बहादुरी के किस्से है अमर भारती ये सेना का हर स्यानिक जावाज होता है लेकिन ये कैसे स्यानिक हैं जिन्हें सबसे जाबा अजमाना जाता है मौत सामने खड़ी हो तो ये उससे भी दो-दो हाथ करने को बेताब रहते हैं इनकी बारे में कहा जाता है कि इन्हें मरने से डर नहीं लगता हालाग कैसे भी हो ये हर समय लड़ने को तयार रहते हैं बहादुरी ऐसी कि ब्रिटिश सेना ने भी इन्हें अपनी सेना में जगहती है भारत की सेना के तो ये जवान शान है हम बात कर रहे हैं गोरखास स्यानिकों की इनके बारे में भारती सेना के प्रथम फील्ड मार्शल सैन मानिक्ष्वा ने कहा था कि अगर कोई व्यक्ति कहता है कि वो मरने से डरता नहीं तो या तो वो जूट बोल रहा है या फिर वो एक गोर्खा है मानिक्षवा की ये बात भारती सेना की गोर्खा रेजिमिंट सच साबित करती है 24 अप्रल 1815 को ब्रिटिश त्वारा इस रेजिमिंट के नीव रखी गई थी भारती सेना की गोर्खा रेजिमिंट की बारे में माना जाता है कि ये सेना की सबसे जाबा जिकाई है भारती सेना में गोर्खा रेजिमेंट के सैनिक आजादी के समय ब्रिटेश और नेपाल के राजा के द्वारा किये गये समझोते के आधार पर काम करते हैं ये सैनिक नेपाल, भारत और ब्रिटेंग की सेनाओं में काम करते हैं गोर्खा किसी एक जाती की योधा नहीं बलकि नेपाल में एक जिला गोर्खा है जो अपनी योधाओं के रिए प्रसित है भारत की सेना में गोर्खा सैनिकों की भर्ती, पहाडों में रहनी वाले सुनवार, गुरंग, राय, मागर और लिम्बो आधी जाती उसे की जाती है ब्रिटिश सेना भी ऐसे ही इनकी भर्ती करती है ऐसा कहा जाता है कि गोर्खा प्राक्रितिक रूप से ही योध्धा होते हैं गोर्खा सैनिको को उनके आक्रमन करने की आक्रम अक्षैली के लिए जाना जाता है ये मजबूत, फुर्थीले, सुवेवस्थित, आत्म निर्भरता से परिपून, वफादारी और साहस से भरी होते हैं जब भारत प्रिटिश सामराज्य का हिस्ता था, तब पहले विश्वयुद्ध में प्रिटिश सामराज्य की तरफ से नेपाल के दो लाख गोर्खा सैनिकों ने भाग लिया था इस युद्ध में उन्होंने दुश्मनों को धूल चटा दे थी, और आज भी प्रथम विश्वयुद्ध में उनकी बहादुरी के किस्ते सुनने को मिलते हैं हाला कि पहले विश्वयुद्ध के समय करीब 20,000 गोर्खा सैनिक मारे गय थे गोर्खाओं की बहादुरी से प्रभावित होकर अंग्रेजों ने 1857 से ही अपनी सेना में गोर्खा सैनिकों को भरती करना शुरू कर दिया था भारत के प्रथम स्वतंतरता संग्राम में इन्होंने ब्रिटिश सेना का साथ दिया था क्योंकि उस समय ये इस्ट इंडिया कंपनी के अनुबंध पर काम करती थे 1947 में जब भारत आजाद हुआ तो ब्रिटेन भारत नेपाल के बीच एक तरी पक्षिय समझोता हुआ इस समझोते के तहट ब्रिटेश भारती सेना का हिस्सा रही आजादी के बाद सातमी गोर्खा राइफल्स और दसमी गोर्खा राइफल्स के सैनिकों को भारती सेना में शामिल करने के लिए सातमी गोर्खा रेजिमिंट बनाई गई इस समय भारतिय सेना में साथ गोर्खा रेजिमिन्ट है और इन साथ रेजिमिन्ट की 49 बटालियन देश स्थेवा कर रही है एनमे से 6 रेजिमिन्ट बिटिश भारतिय सेना से भारतिय सेना में शामिल की गई थी जबकि 7 रेजिमिन्ट को आजाधी के बाद बनाया गया था गोर्खा रेजिमेंट की पहचान 12 इंच लंबा नुकिला धारदार हतियार खुकरी और तिर्शा हेटकियर है ये स्थानिक खुकरी को अपनी नीजी हतियारों के रूप में अपने साथ रखते हैं गोर्खा रेजिमेंट का रेजिमेंटल चिन्ध भी खुकरी है ऐसा कहा जाता है कि एक गोर्खा जब अपनी खुकरी निकाल देता है तो वो दुश्मन का फून बहाय बिना म्यान में नहीं जाती जै महाकाली आयो गुर्खाली की युद्धनाद कर ये दुश्मन पर तूप पड़ते हैं इंसैनिको कनारा कायर होने से तो मरना अच्छा है और इस नारे के साथ ही ये दुश्मन सेना का काल बन जाते हैं भारतिय सेना को गोर्खा रेजिमेंट ने तो फिल्ड मार्शल भी दिये हैं सैम मानिक्षवा और जर्नल दल्बीर सेंग सुहाग गोर्खा रेजिमेंट से ही हैं भारतिय सेना की गोर्खा रेजिमेंट ने पाकिस्तान और चीन के खिलाब कोई सभी लड़ाईयों में दुश्मन सेना को अपनी बहादुरी का लूहा मनवा दिया था युद्धों में अपनी साहस और शौरी से दुश्मन को पस्त करने वाले इन सैनिकों को अब तक 11 वीर चक्र, 2 महा वीर चक्र, 3 अशोक चक्र, 1 परम वीर चक्र से सम्मानित किया जा चुका है गोर्खा सैनिकों के अदम मिसाहस से प्रभावित होकर इंग्लैंड के रक्षा मंत्राले के बाहर एक गोर्खा की मूर्ती स्थापित की गई है केवल दुश्मन को पस्त करने के लिए ही गोर्खा सैनिक नहीं जाने जाते, ये शान्ती मिशन के लिए भी जाने जाते हैं भारतिय सेना के इस रेजिमेंट के जवानों ने अदम मिसाहस और वीर्ता दिखाए थी, हर साल करीब 1200-1300 नेपाली गोर्खे भारतिय सेना में शामिल होते हैं भारतिय सेना में समय एक लाख बीस हजार गोर्खा सैनिक हैं जो भारत माता के रक्षा के लिए अपनी जान की बाजी लगाने के लिए हर समय तयार रहते हैं